तो हेलो गाईज मैं हूं संसे और भाई फिर से आचुके हमें एक नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तो भाई आज किस वीडियो में हमने फिर से मंगाया हुआ है कैसीफाई से एक नया प्रोड़क्त यानि आज हमने सबसे अलग चीज मंगायी है भाई मतलब अभी तक हमने रिफर विष्ट फोन मंगाया है है यार रिफर विष्ट फोन ही बट ये सबसे अलग ब्रांड का है यानि ये हमने मंगाया है Micro Max Company का अभी तक हमने एक भी स्मार्टफोन Micro Max के नहीं मगा हुए थे इसलिए मैंने सोचा कि एक बार इसको भी मगा कि ट्राइ कर लिया जाए मैं आपको बता दूँ मैंने इसको E-grade के अंदर मगाया है एंड इसकी प्राइस की बाद भी हम करेंगे और condition कैसी आएगी वो तो Unboxing के बाद ही पता चलेगी तो बीना किसी देरी के कर लिजेगा वीडियो को Like और ऐसे ही मज़दार वीडियो के लिए कर लिजेगा चैनल को Subscribe तो बीना किसी देरी के मैं इसको Unbox कर देता हूँ भाई सबसे पहले मैं आपको Box दिखा दू Box आप भाई अगर हमारी पिछली वीडियो से देखेंगे तो Box तो आपने भाई डेहर सारे देखेंगे क्योंकि यार हम ऐसी Unboxing करते रहते हैं तो भाई आप Box देख सकते हैं पूरा एकदम Seal Pack डबाया है एंड मैं इसको कट कर लेता हूँ तो भाई जो यार कैसी फाई वाले पैकिंग देते हैं भाई वो काफी सुपब टुपब देते हैं क्योंकि भाई जो प्रोडक्ट आए वो खराब ना है बाकि अंदर पहले से ही डेहमेज हो एंड भाई तो भाई ये रहा यार फोन एंड भाई बिल ये रहा तो बिल हमें आप खुद दिखा दूँगा बट पहले यार फोन देख लेते हैं तो भाई फोन आप देख सकते हैं फोन जो यार डिस्प्लेय तूटी नहीं है यार मतलब एकदम सही कंडिशन यार हलके फुल के स्क्रैचे से मतलब यार स्क्रीन तो टूटी हुई नहीं है हलके फुल के स्क्रैचे समसे लेने वाले हैं एंड भाई बैक साइड से तो भाई एकदम न्यू टाइप मुझको ये लग रहा है क्योंकि भाई आप देख सकते हैं इसका ढखकन चेंज भी हो सकता है कंपनी वालों ने चेंज कर दिया हो यानि कैसी फाई वालों ने यह मुझको नहीं पता बाकी मुझको चेंज लग रहा है यहां पर आप देख सकते हैं इसका जो कैमरा है एकदम हलका सा scratch हलका सा यानि टूटा हुआ है एंड मैं इसका lock हो लेता हूं फोन को हम कर लेते हैं on तो इन लिखा हुआ चुका है यानि Micromax कन्फ्यूज नहीं हो यहाँ क्योंकि Micromax के अंदर यही इन लिखा हुआ आता है पीछे साइड भी इन आपका लिखा हुआ है इन लिखे होते हैं ताकि भाई कोई भी आप ड्याइमेज फोन आ जाता है यानि अगर क्यूशी रिपोर्ट के अंदर उसका चेंज चंज प्लाइशी है तो कंपनी आपको चेंज करके भी दे सकती है यानि अगर QC4 रिपोर्ट से ज्यादा गर डैमेज आ गया माली जे QC रिपोर्ट में लिखा है कि बैक पैनल डैमेज है अगर आपका आगे का भी डैमेज आ गया और अगर वारंटी के अंदर है तो कंपनी उसको चेंज भी कर देती है और भाई इस्क्रीन आपके सामने आद सूपब. मैंने एक सिलफी कैम्रा से प्क्रक्क कर लिए हैंने कामने में पाता नहीं, अगा क्वली ही नहीं रहा है था, आपके सकते हैं यह सिलफी कैम्रा क्लाव है वह काफी अच्छा है, क्य poswahर में स्म काफी बढ़िया सेलफी कैमरा हमारा आ रहा है एंड भाई जो फोन की कंडिशन आई है यार वो पीछे साइड से भी आप देख सकते कितनी बढ़िया आई हुई है एंड फ्रंट साइड से भाई हमको यहां पे कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है एंड भाई 158 रुपए में मंगाया हुआ है जो की मीडियम रेंज है इतना जादा भी नहीं है एंड भाई जो फोन की कंडिशन आई है की 158 रुपए के हिसाब से काफी बढ़िया कंडिशन के साथ आया है आज भाई इसने हमारा दिल खुस कर दिया क्योंकि भाई कोई विड़े में इ बात करूंते 464 यानि 4GB RAM और 64GB ROM इसमें आपको देखने को मिल जाती है जो 288 रुपए के हिसाब से काफी बढ़िये कंडिशन के साथ आया है एंड हर चीज हमको वर्क देखने को मिला है कैमरा में पता नहीं क्या प्रॉब्लम है वांकि हम उसको भी सही कर देंगे कोई नया तो आज आपको पसंद आई होगा क्योंकि भाई हमने की 218 रुपए की कैसी 5 एक रिफर बीश्ट फोन की अन्बॉक्सिंग जो की काफी बढ़िया कंडिशन के साथ आया है आपके सामने ही है तो भाई वीडियो कर लिजेगा लाइक एंड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो क साथ तक तक के लिए बाई बाई